प्रयागराज में तंत्र मंत्र से एक किशोरी को जिंदा करने के लिए शव को पाँच दिनों तक घर में छिपाया गया। आपको बता दें कि घर से बदबू आने के बाद पड़ोसियों ने मंगलवार शाम पुलिस को सूचना दी। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। तो वहीं ग्रामीणों ने बताया कि मृतक किशोरी का नाम अंतिमा था। उसकी तबीयत काफ़ी दिनों से खराब चल रही थी। तो वहीं परिवार के लोग उसे महीने भर से सिर्फ गंगा जल पिला रहे थे, साथ ही तंत्र मंत्र से ठीक करने का प्रयास कर रहे थे। मामला करछाना थाना क्षेत्र के डीहा गांव का है। पुलिस ने बताया कि डीहा गांव में बावन साल के अभय राज यादव रहते हैं। घर में पत्नी विमला और पांच बेटियां और तीन बेटे हैं। पिछले कुछ दिनों से दो बेटियों के बच्चे भी घर में आए हुए थे। तो वहीं अभय राज की चौदह साल की बेटी अंतिमा के करीब एक महीने से तबीयत खराब थी। आपको बता दें कि चौबीस जून को संदिग्ध हालत में उसकी मौत हो गई। परिवार वालों को शक था कि अंतिमा की मौत भूत प्रेत की वजह से हुई है। ऐसे में झाड़ फूंक और तंत्र मंत्र से जिंदा करने की कोशिश कर रहे थे। आपको बता दें कि पुलिस ने इस परिवार के ग्यारह लोगों को अस्पताल में एडमिट करवाया है। केवल अभयराज और उसकी पत्नी विमला ही कुछ ठीक है। पुलिस ने बताया कि ये लोग मानसिक रूप से पूरी तरह से बीमार हैं। सभी लोग खाना सही ढंग से नहीं खा रहे थे। पानी के नाम पर केवल गंगा जल ही पी रहे थे। Bureau report, I P N.
Audio Jungle. Audio Jungle.